प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल वी टीवी ओडिया एंड डोंट फॉर्गेट टू प्रेस बेल आइकॉन दिल्ली में 72 लाख लोग ऐसे हैं जिनके बास राशन काड है जिनके बास राशन काड है उनको सरकार हर महीने पांच किलो राशन देती है चार किलो गेहूं एक किलो चावल इस महीने ये पांच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिए जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पांच किलो और राशन केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी की स्कीम के तहट और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काड़ धारी को 10 किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा पांच किलो दिली सरकार की तरफ से और पांच किलो केंद्र सरकार की तरफ से लेकिन दिल्ली में केवल 72 लाख राशनकाड़धारी हैं, ये 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकाड़धारी होंगे, तो नए राशनकाड अभी नहीं बन सकते, लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो गरीब हैं, उनका खतम हो गया दिल्ली का, उन लोगों के लिए जिनके पास राशनकाड नहीं है, उनको भी दिल्ली सरकार अब राशन देने जा रही है, जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं, हमें राशन चाहिए, उन लोगों को राशन दिया जाएगा, पिछले साल भी जब पहली वेव आ जाएगा, ये एक दो दिन के अंदर, दो चार दिन के अंदर ये लागू हो जाएगा और आपको राशन मिलना चालो हो जाएगा, इसमें आपको कोई इंकम सर्टिफिकेट देनी की ज़रूर तरह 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 जो कहेगा, मैं गरीब हूं, मुझे राशन चाहिए, उसको जाएगा, दूसरे, ऐसे कई लोग हैं, जिन लोगों की करोना की वज़े से मौत हो गई, उन सभी लोगों से हमारी सहानु भूती है, हम समझ सकते हैं, जब अपने किसी की मौत हो जाती है, तो परिवार के उपर, अपने उपर कितनी बड़ी गाज गिरती है, आपके इस को, इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपको थोड़ी सी मदद कर सकते हैं, तो ऐसे हर परिवार को, जिनके यहां कोरोना की वज़े से मौत हुई है, उनने पचास-पचास हजार रुपए का मौाफजा दिया जाएगा, एस ऐसे कई परिवार हैं, जिनके यहां कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, वो व्यक्ति कमाता था, हर महीने घर में कुछ लेके आते थे, उनने की वज़े से परिवार चलता था, ऐसे परिवारों में, जिनके कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, उनने वो एक्स-ग्रेशा एमाउंट के साथ-साथ, धाई हजार रुपए महीने की पैंशन भी शुरू की जाएगी, अगर पति की मौत हुई, तो वो पैंशन पत्नी को मिलेगी, पत्नी की मौत हुई, त नहीं था तो उसके माबाप को वो पेंशन मिलेगी लेकिन डाई हजार उपर उस परिवार को हर महीने पेंशन दी जाएगी जहां जिनके परिवार में कमाने वाले विक्ति की मौत हुई है ऐसे बच्चे जिनके दोनों माबाप की मौत हो गए उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत होई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो दूसरे थे उनकी अब करोना से मौत हो गए मतलब दोनों में से एक की कम से कम करोना से मौत हुई और बच्चे बनात हो गए हैं ऐसे में हर बच्चे को धाई-धाई हजार रुपे महीना दिया जाएगा 25 साल की उम्र तक और उन बच्चों की शिक्षा फ्री की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाएगी तो ये हमने काफी सोचा कि किस किस तरह से हम अपने लोगों की दिल्ली के लोगों की करोना की इस कठिन परिस्थिटियों में मदद कर सकते हैं चार एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है, अगले कुछ दिनों के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा, कैबिनेट से इसको पास करा दिया जाएगा, आप सोच रहोंगे कि इतना पैसा कहां से आएगा, इतनी बड़ी-बड़ी घोशना है जो आज कि इतना पैसा कहां से जाएगा, छे साल पहले आप लोगों ने एक इमानदार सरकार बनाई थी, पिछले छे साल में हम हर सरकारी काम में रिश्वत खोरी भी नहीं होने देते उससे पैसा बचाते हैं, फिजूल खर्ची भी नहीं होने देते उससे भी पैसा बचाते हैं, लेकिन पिछले चार-प मंतरियों ने मेरे अफसरों ने बैठ के, इस पे काफी विचार में मन्थन किया, और ये देखा कि कहा कहा से इस वक्त हमारे लोग犁 मुसिबत में है, इस मुसिबत में अगर हम अपने लोगों के काम नहीं आएइंगे तो फिर क्या फाइदा? तो हमने देखा कि कहां कहां से हम पैसा बचा सकते हैं किन चीजों से पैसा निकाल सकते हैं उन सब चीजों से पैसा निकाल के हम ये चार महतोपून योजनाय आपके लिए लेके आएं एक ही चीज आपको कहना चाहता हूँ मैं समझता हूँ कि आप मुसीबत में हैं इस मुसीबत की घड़ी में आप जब भी कभी मुसीबत में होंगे आप हमेशा मुझे अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे मेरा फर्ज है कि अगर आप कभी भी मुसीबत में हो तो आपकी मदद करूँ मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि यह जो इतनी मुश्किल घड़ी हमारे सामने आई है हम सब मिलके एक परिवार की तरह दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार की तरह इसका मिलके मुकाबला करेंगे और हमारी जीत अवश्य होगी नमस्कार